मेरे परिवार जनो मोदी ने गरीब दलीद पिछड़े आधिवासी परिवारों को पक्के घर की गारंटी दी है अभी तक इसके तहर देश में चार करोड परिवारों को अपने पक्के घर मिल चुके हैं यहाँ MP में भी अभी तक लाखों घर गरीब परिवारों को दिये जा चुके हैं और आज भी इतनी बड़ी मात्रा में घरों का लोकारपन किया गाए है जमीन लोगों की सरकार दिल्नी में थी तब गरीबों के घर के नाम पर भी सिर्फ लूट होती थी यह लोग जो घर बनवाते थे वो रहने लाइक भी नहीं होते थे देश भर में ऐसे लाखों लाबारती थे जिन्नों ने कभी उन गरों में पैर तक नहीं रखा लेकिन आज जो घर बन रहे हैं उनमें खुशी खुशी ग्रह प्रवेश हो रहा है ऐसा इसलिए क्योंकि यह घर हर राबारती बहन भाई खुद अपने हिसाब से बना रहा है अपने सपनों के नुरुप अपनी जरुतों के हिसाब से अपना घर बना रहा है हमारी सरकार जैसे जैसे काम होता जाता है टेकनोलोजी उनके माध्यम से मोनिटर होता है और तुरंत उसके खाते में सिधे पैसे भेज देती है कोई चोरी नहीं होती है कोई कटकी कंपने नहीं कोई प्रक्टाचार नहीं और उसका घर बनना हो जागे बढ़ जाता है पहले घर के नाम सिर्फ चार दिवारे खड़ी होती थी आज जो गर मिल रहे हैं इन में टॉइलेट बिजली नल से जल उज्वला की गैस सब कुछ एक साथ मिलता है आज यहां ग्वालियर और शोपुर जिले के लिए एहम जल परी योजनाओं का भी काम शुरू हुआ है यह भी इन घरों में पानी की सप्लाई में मदद करेगी साथियों इन घरों की लक्ष्मी याने मेरी माताए बैने घर की मालिक हो यह भी मोदी ने सुनिश्चित किया है आपको पता है न कि पीएम आवाज योजना के घरों की रजिस्ट्री महिलाओं के नाम भी होती है पीएम आवाज योजना के घरों से करोड़ों बेहने लगपती हुई है जिनके नाम कोई संपत्ति नहीं थी उनके नाम पर लाखों के गर रजिस्ट्र हुए है आज भी जो गर मिले है उनमें से ज़्यादातर गरों की रजिस्ट्री बेहनों के नाम पर है और भाईयों बेहनों मोदी ने अपनी गरंटी पूरी की है मैं एक गरंटी आप बेहनों से भी चाहता हूं मैं जड़ा बेहनों से पूझना चाहता हूं मैंने तो मेरी गरंटी पूरी की आप एक गरंटी देगी आप मुझे गरंटी देगी पक्का देगी तो मुझे गरंटी चाहिए गर मिलने के बाद अपने बच्चों को अच्छे से पढ़ाना है कोई न कोई काउशल सिखाना है करोगे आपकी इस गैरंटी मुझे काम करने की ताकत देती है